नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं विकास कुमार। पंजाब में आठ नगर निगमों, 109 नगर पालिका परिषदों और नगर पंचायतों के लिए चुनाव होने हैं। राज्य निर्वाचन आयुक्त जगपाल सिंह संधू ने कहा कि 14 फरवरी को सुबह 8 बजे से शाम 4 बजे तक स्थानीय निकाय चुनावों के लिए मतदान होंगे। चुनाव की घोषणा के साथ ही आदर्श आचार संहिता तत्काल प्रभाव से नगर पालिकाओं के उन क्षेत्रों में लागू हो गई थी जहां चुनाव होने हैं, पर यह आचार संहिता चुनावी प्रक्रिया पूरी होने तक लागू रहेगी। पंजाब के 22 जिलों में नामांकन वापस लेने का काम पूरा हो चुका है। कांग्रेस ने सबसे ज़्यादा दो हज़ार सैंतीस उम्मीदवार उतारे हैं। दूसरे नंबर पर आम आदमी पार्टी है जिसने एक हज़ार छः सौ छः उम्मीदवार, शिरोमणि अकाली दल ने एक हज़ार पाँच सौ उनहत्तर और भारतीय जनता पार्टी ने एक हज़ार तीन उम्मीदवार उतारे हैं। हालांकि किसान आंदोलन को लेकर प्रदेश की सियासत गर्म है। इसमें सबसे ज़्यादा हार की चिंता बीजेपी को सता रही है। हालात ये हैं कि बीजेपी दो तिहाई सीटों के लिए उम्मीदवार तक नहीं ढूंढ पाई है। दिल्ली बॉर्डर पर किसानों के विरोध के अलावा पंजाब के 30 से ज़्यादा बीजेपी नेताओं के घर के बाहर किसान पक्का धरना दे रहे हैं। पिछले लगभग चार महीने से चाहे रात हो या दिन किसान घर के बाहर ही जमे हुए हैं। बीजेपी नेताओं का कहना है कि प्रदर्शनकारियों की जैसे ही हम पर नज़र पड़ती है वो हमें घेर लेते हैं। वे कहते हैं कि 14 फरवरी को आठ नगर निगमों की 2303 सीटों पर होने वाले निकाय चुनाव और 109 नगर पंचायतों और नगर निगमों में होने वाले चुनावों में नए कृषि कानूनों को लेकर बीजेपी के खिलाफ गुस्से का पहला प्रतिबिंब देखने को मिलेगा। इसी वजह से राज्य की पार्टी की कोर कमेटी में एकमात्र सिख चेहरा मलविंदर सिंह कांग ने भी पार्टी छोड़ दी। बीजेपी के एक अन्य वरिष्ठ नेता ने कहा कि पार्टी के कई नेताओं ने अपनी गाड़ियों से बीजेपी का झंडा तक हटा दिया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।